दोस्तों, हाल ही में ही नितिन गडकरी जी की तरफ से एक स्टेटमेंट दी गई है, जिसमें नितिन गडकरी जी की तरफ से बताया गया है कि रफाल फाइटर जेट को बनाने वाली कंपनी यानी कि Dassault aviation Rafale fighter jet को नागपुर के अंदर बनाने वाली है और नागपुर के अंदर से ही रफाल फाइटर जेट को रोल आउट किया जाएगा। और इस स्टेटमेंट के आ जाने के बाद बहुत से लोगों की तरफ से ये बोलना शुरू कर दिया गया है कि रफाल फाइटर जेट को MRFA Deal में सेलेक्ट कर लिया गया है। और इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि MRFA Deal में चुपचाप तरीके से रफाल फाइटर जेट को सेलेक्ट तो नहीं कर लिया गया है। आप सब ये बात जानते हो कि एक दशक से भी ज्यादा समय बीत चुका है इस डील को लेकर। MRFA Deal को हम शुरू में MMRCA यानी कि medium multi role combat aircraft के नाम से जानते थे। इस डील में हम शुरू में 126 की संख्या में फाइटर जेट को खरीदने वाले थे। उस समय जो मुकाबला चल रहा था वो रफाल फाइटर जेट और यूरो फाइटर टाइफून के बीच में चल रहा था। उस समय फ्रांस की तरफ से हमको रफाल फाइटर जेट की कीमत यूरो फाइटर टाइफून से सस्ती पड़ रही थी और जब तक हमारी गवर्नमेंट की तरफ से रफाल फाइटर जेट को खरीदने का फैसला लिया जाता, जब तक रफाल फाइटर जेट की कीमत को फ्रांस की तरफ से काफी हद तक बढ़ा दिया गया था। और इस डील को लेकर जब हमने दोबारा फ्रांस से बातचीत शुरू की तो उस समय हमको ये बात पता चली कि पुरानी कीमतों में अब हमको रफाल फाइटर जेट नहीं मिलने वाला है और जो हम 126 की संख्या में रफाल फाइटर जेट खरीदने वाले थे वो पुराने बजट में तो नहीं आने वाले हैं। लेकिन उस समय हमारी वायुसेना को मीडियम कैटेगरी के फाइटर जेट की जरूरत महसूस होने लगी थी, इसीलिए ही 36 रफाल फाइटर जेट की डील को उस समय Sign कर लिया गया था। और 36 रफाल फाइटर जेट को खरीदने के बाद ही 114 फाइटर जेट को लेकर एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन को रिलीज किया गया था, जिसमें 114 की संख्या में फाइटर जेट को खरीदने वाले थे। और इस डील को इस समय हम MRFA Deal के नाम से जानते हैं। इस डील में यह माना जा रहा था कि रफाल फाइटर जेट का आना पूरी तरीके से कंफर्म है और रफाल फाइटर जेट को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के तहत भारत के अंदर ही बनाया जाएगा। लेकिन जब से अब तक 8 सालों से भी ज्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन इसको लेकर अभी तक भी कोई काम नहीं किया गया है। और अभी तक हमारी वायुसेना की तरफ से भी एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को सबमिट नहीं किया गया है। और ये चीज दिखाती है कि अभी हमारी वायुसेना को भी फाइटर जेट को लेकर गवर्नमेंट को पुश नहीं कर रही है। और नितिन गडकरी जी की ये स्टेटमेंट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि नागपुर के अंदर एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन पड़ता है जिसको मिहान सीज के नाम से जानते हैं, यानी multi modal international cargo hub and airport. यहीं पर डसोल्ट एविएशन और रिलायंस की एक कंपनी है।
जिसको डसोल्ट रिलायंस एविएशन लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। और प्लानिंग ये की गई है कि रफाल फाइटर जेट को इसी डसोल्ट रिलायंस एविएशन लिमिटेड में बनाया जाएगा और ये फैसिलिटी बनकर ऐसे ही तैयार पड़ी हुई है। इस फैसिलिटी को पिछले साल मेंटेन करने के लिए 10 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। और अब फ्रांस की डसोल्ट एविएशन ये चाहती है कि इस कंपनी के अंदर जो रिलायंस की पार्टनरशिप है उसको पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाए और रिलायंस के शेयर को इस समय डसोल्ट एविएशन खुद ही लेना चाहता है ताकि ये पूरी की पूरी कंपनी ही डसोल्ट एविएशन के हाथ लग जाए। और इस पूरी स्टेटमेंट का कंक्लूजन ये निकलता है कि नितिन गडकरी जी की तरफ से ये बताने की कोशिश की जा रही है कि जब भी भारत के अंदर रफाल फाइटर जेट को बनाया जाएगा वो नागपुर के अंदर ही बनाया जाएगा और इस समय रफाल फाइटर जेट की कोई भी डील साइन नहीं हुई है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको MRFA Deal में रफाल फाइटर जेट को खरीदना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.